करमचारियों के रेटार्मेंट आयू पर राज सरकार का वड़ा फैसला सेवाने वरत आयू में ब्रद्दी 42 वरस तक का मिलेगा सेवालाव करमचारियों के लिए राज सरकार द्वारा महत्मून फैसला लिया गया है उनके retirement आयू में बरदी की गई है अब 42 साल की सेवा पूरी करने वाले करमचारियों को रेटार किया जाएगा ऐसे में 98 बर्स में नियुक्त होने की स्तिती में 42 बर्स की सेवा पूरी करने पर अधकारी 60 बर्स की उम्र में retirement को प्रप्त करेंगे इसके लिए सासन आदेस भी जारी किये गए हैं दोस्तों अगर अब भी जानना चाहते हो क्या है पूरी खबर तो बने रहे हैं मेरे साथ इस वीडियो में लाश्टत करमचारियों के लिए प्रदेस सरकार द्वारा बड़ी तैयारी की गई है इसके तैद उनके रिटार्मेंट आईउ में ब्रदी की गई है पूर में कई होमगार जवानों और अवेतनिक अधिकारियों की निक्ती 18 वर्से कम आईउ में कर दी गई है जन्तिती और निक्तितिती की समीच्चा में इस बात के सामने आने के बात होमगार विवाग सतर्ख हो गया है कई जवानों और अवनेतिक अधिकारियों के बरती के समय पूरे अवलेक उपलफ नहीं होने की बज़े से विवाग द्वारा मेंटपूर फैसला लिया गया है उत्ता परदेश के योगी सरकार द्वारा होमगार को बड़ी रहात दी गई है उपलफ अवलेकों से मिली जानकारी के मुताबेक बरती के समय जवान और अवनेतिक अधिकारियों की आईउ 18 वर्ष से कम थी ऐसे मामले के निस्तारण के लिए सासन द्वारा मेत्पूर नेले लेते हुए कहा गया है कि अवलेकों में अंके जन तिती को ही आदार माना जाएगा जिनकी आयू बरती के समय 18 वर्ष से कम थी उनकी बरती की तिती से 42 वर्ष की सेवा पूरी होने पर उसे मा की अंतिम तारीक पर उने रिटार्मेंट दी जाएगी हॉमगाड विवाग द्वारा इसके सासन आदेश भी जारी कर दिये गए हैं हॉमगाड संगटन स्वेम सेवक और अविनेतिक अधिकारियों को 42 वर्ष की सेवा पूरी करने के बाद सेवा ने प्रत्त किया जाएगा उनके जन तिती का सही प्रमाण पत्र नहीं होने की बज़े से नुक्ति की तारीक से 42 वर्ष की अवदी पर उने रिटार्मेंट देने का निणन लिया गया है अपर मुक्ष सचिव अनिल कुमार ने इसके आदेश जारी किये हैं आदेश के मुताबिक प्रदेश के सभी होमगाड और अभिनेतिक अधकारी की जन तिती और नुक्ति तिती के प्रकरण की गहन समिच्छा भी की गई है ऐसे मैं करमचारियों को महत्मून लाब भी मिलेगा यदि किसी करमचारी की नुक्ति 18 वर्स में हुई होगी तो उन्हें 60 वर्स तक सेवा का लाब मिलेगा दोस्तो योगी सरकार द्वारा लिया गया हमगाड विवाग पर फैसला सही है या गलत है हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना